सोलन में चोर इस तरह से बेखौफ घूम रहे हैं कि दिन दिहाड़े ही चोरी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। ताजा मामला सोलन के बाईपास का है, जहां पर केएफसी के पास चोरों ने एक वैन से जरूरी दस्तावेज व करीब तीन हजार का कैश चुरा लिया, जिससे वैन मालिक परेशान है व पुलिस को इसकी सूचना दी गई है। अब सोलन में जगह जगह चोरी की घटनाएं सामने आने के बाद लोग जगह जगह वाहन खड़े करने से भी डर रहे हैं। वहीं इन दिनों चोरों का इस कदर खौफ है कि आए दिन सोलन में कहीं ना कहीं चोरी की घटनाएं सामने आ रही है, जिससे एक बात स्पष्ट है कि सोलन में चोरों में खाकी का बिल्कुल भी खौफ नहीं है। वो चोर दिन दिहाड़े चोरी की घटनाओं को अंजाम देकर आराम से भाग जाते हैं, वो खाकी उन्हें ढूंढती रह जाती है। यह घटना सुबह करीब आठ बजे की है। चोर आता है, वो बड़े आराम से गाड़ी में झांक कर उसमें से जरूरी दस्तावेज व करीब तीन हजार रुपए की नकदी चुरा कर भाग जाता है। गौर करने वाली बात यहाँ ये भी है कि आसपास कुछ लोग चहलकदमी कर रहे हैं व सड़क पर वाहनों की आवाजाही भी सुचारू रूप से चल रही है। तस्वीरों में आप सामने देख सकते हैं कि चार लोग खड़े हैं, लेकिन चोर अपने काम को अंजाम देकर धीरे धीरे किस तरह से, ये देखिए आप, बैग हाथ में उठाकर रफू चक्कर हो जाता है। सामने खड़े चार लोगों को इसका शक भी नहीं होता कि यह क्या हुआ। यह सारी घटना CCTV कैमरे में कैद हो गई है। अब आप सहजता से समझ सकते हैं कि किस तरह से चोर बेखौफ अपना कार्य कर।